हर किसी के दिन फिरते हैं सो मडुए के भी फिरे। आज़ादी के बाद भारत में पैदा हुए मध्यम वर्ग को खाने अघाने के बाद जल्द ही मोटापे ने घेर लिया। मोटापा खुद के साथ कई बीमारियाँ लाता ही है। अब मोटापे की वजह से पैदा हुई इन कई बीमारियों की वजहों की तलाश शुरू हुई। बात कुर्सियों में स्थानांतरित होते रहने वाली दिनचर्या और अतिपोषित भोजन पर जा टिकी। आनन फानन में मध्यवर्ग को तमाम व्याधियों से मुक्ति दिलाने वाले कई ओझा सोखा पनप गए। इन्होंने धर्म का हवाला देकर भारतीय मध्यवर्ग से स्वस्थ जीवन पद्धति अपनाने का आह्वान किया। पोषक तत्वों में से एक अनाज था finger millet का आटा। कहा गया कि इस आटे की रोटियाँ खाने से गैस, बदहजमी, शुगर, ब्लड प्रेशर आदि व्याधियों से छुटकारा मिल सकेगा। जब इस एलीट से नाम वाले पदार्थ का पैकेट फाड़ा गया तो निकला अपना मडवा। इस मोटे, काले कलूटे finger millet को देखकर मध्यवर्ग हैरान हुआ। जब उसने शंकावश वनस्पति विज्ञान की किताबें खंगाली तो finger millet उर्फ मडुए के बारे में किए जा रहे दावे को सही पाया। भारी अनिच्छा के बावजूद उसे इसे अपने खान पान में शामिल करना पड़ा। मडवा, मंडुआ, क्वादू और कोदा नाम से पहचाने जाने वाले अनाज को लंबे समय तक उत्तराखंड में वह सम्मान नहीं मिल पाया है जिसका कि वह हकदार था। मडुआ को हमेशा से निचली समझी जाने वाली जातियों और गरीब लोगों का अनाज माना गया। इसी वजह से इसे हमेशा हिकारत की नज़र से देखा गया। हो सकता है इसमें इसके मोटा अनाज होने के साथ साथ काले रंग की भी भूमिका हो। भारतीय समाज में मोटापे और काले रंग दोनों को ही वितृष्णा का पात्र जो माना जाता है। इस तरह finger millet उर्फ मडुआ अपने गुणों के अनुरूप ओहदा कब्जाने में कामयाब रहा। देखते ही देखते यह आकर्षक पैकेटों में भारी दामों पर बिकने लगा। जिस मडुए को कभी गाँव से गंवारों रिश्तेदारों द्वारा तोहफे में लाए जाने पर औपचारिकतावश रखकर कोने में सड़ाकर कूड़ेदान में ठिकाने लगा दिया जाता था, अब उसी को ढूंढकर मंगाया जाने लगा। बुजुर्ग बताते हैं कि मडुए के लिए इंसान की हिकारत का भाव देखकर घोड़े, खच्चर तक उससे मुंह फेर लिया करते थे। खैर, सदियों उपेक्षा का शिकार रहा मडुआ अब देखते ही देखते बाजार में नई ऊंचाइयां छूने लगा। भारतीय बाजार में इसके भाव पचास रुपये तक जा पहुंचे, जबकि गेहूं का आटा तीस रुपये पर ही अटका रह गया। मडुए की बाजार में मांग और बाबाओं द्वारा इसका व्यापार कर कमाई जा रही मोटी रकम को देखते हुए अमेजन, फ्लिपकार्ट, इंडियामार्ट, बिग बास्केट जैसी बहुराष्ट्रीय कंपनियां भी इसकी तिजारत करने लगी। कभी गांव में रहने वाले रिश्तेदारों के हाथों जो मडुआ फेंकने की ही नीयत से ग्रहण किया जाता था, वही अब ऑनलाइन मंगवाया जाने लगा। तो अपना ये परम प्रतापी मडुआ, मडुआ, मंडुआ, क्वादू, कोदा तथा हिंदी में रागी के नाम से जाना जाता है।
इसका अंग्रेजी नाम है finger millet और वानस्पतिक नाम है एलोसाइन कोरोकेना। दुनिया के कई देशों में खाया जाने वाला मडुआ इथोपिया और युगांडा का मूल निवासी है और 200 बीसी में यह भारत पहुंचा। इसे सिर्फ पहाड़ का गवारू अनाज न समझे, ये दुनिया के कई देशों में खाया जाने वाला अनाज है। इन देशों में प्रमुख हैं Uganda, Ethiopia, Kenya, Zaire, Zambia, Zimbabwe, Tanzania, Sudan, Nigeria, Mozambique, Nepal. Bharat में भी यह उत्तराखंड के अलावा आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल, राजस्थान, तमिलनाडु, उड़ीसा, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा आदि राज्यों में भी विभिन्न नामों से खाया जाता है। इन राज्यों में मडुए से बनी रोटियां, ब्रेड, डोसा और भाखरी वगैरह खाई जाती है। आजकल मडुआ में मौजूद पौष्टिक तत्वों व इसकी भारी मांग को देखते हुए इससे नमकीन, बिस्किट, चॉकलेट, नूडल्स, पास्ता आदि आधुनिक लोकप्रिय व्यंजन भी बनाए जा रहे हैं। उत्तराखंड में मडुआ खरीफ की फसल में धान के बाद सबसे ज्यादा बोई जाने वाली फसल है। इसका मुख्य कारण यह है कि इसकी फसल को बहुत ज्यादा देखभाल की जरूरत नहीं पड़ती। मडुआ के बीजों को सुखाकर संरक्षित करने से इसमें कीड़े और फंगस भी नहीं लगती, इस वजह से इसका रखरखाव बहुत आसान है। मडुआ को फर्श से अर्श पर पहुंचाने का काम किया इसमें मौजूद पौष्टिक तत्वों और औषधीय गुणों ने। इसमें भरपूर मात्रा में आयरन होने के साथ ही फाइबर, अमीनो अम्ल, iron, folic acid, protein, minerals, tryptophan, methionine, leucine आदि पौष्टिक तत्व मौजूद हैं। इसमें मौजूद तत्व इसे पौष्टिकता और औषधीय गुणों से भरपूर बनाते हैं। अपने इन्हीं तत्वों की वजह से मडुआ पेट की कब्ज और एसिडिटी में बहुत कारगर है। आजकल की जीवन शैली में तेजी से बढ़ती जा रही डायबिटीज और शुगर की बीमारी में ये बहुत राहत पहुंचाता है। इसमें मौजूद 80 फीसदी कैल्शियम हड्डियों को ऑस्टियोपोरोसिस से बचाता है। मडुआ खाने से त्वचा को पर्याप्त पोषण मिलता है। आजकल मडुए से बने फेस पैक और फेस मास्क भी प्रचलन में है। ये त्वचा की रंगत को निखारने में मददगार है।